हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम सुगम भारती कक्षा छः पाठ है अठारह और पाठ का नाम है शंकराचार्य मध्य प्रदेश में। तो इस लेसन के क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो पहला प्रश्न अपना, सही जोड़ी बनाइए। जैसे पहला होगा उज्जैनी, तो इसका होगा कपालिकों का केंद्र, और काशी तो इसका होगा कुमारी कुमारिल भट्ट, और तीसरा है अमरकंठ तो इसका होगा नर्मदा का उद्गम, और कालड़ी तो इसका होगा शंकराचार्य का जन्म। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर खा, दिए गए प्रश्नों में उपयुक्त शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जैसे पहला है, शंकराचार्य की शिक्षा दीक्षा खालिस्तान में हुई थी। तो यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं, माहिष्मती और ओमकारेश्वर। तो इसका सही उत्तर होगा ओमकारेश्वर। और दूसरा है, गुरु की खोज में वह चल पड़े, तो उत्तर से दक्षिण की ओर और दक्षिण से उत्तर की ओर। तो इसका उत्तर होगा उत्तर से दक्षिण की ओर। तीसरा है, उन्होंने शंकर को खालिस्तान से सशस्त्रार्थ करने की सलाह दी, तो मंडन मिश्र। और चौथा है, मध्य प्रदेश को यह गौरव प्राप्त है कि उन, उसके पुत्र को खालिस्तान भारतीय एकता का विस्तार करने का अवसर प्राप्त हुआ। तो इसका उत्तर होगा दक्षिण में। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में दीजिए। जैसे पहला है, संदीपनी आश्रम क्यों प्रसिद्ध है? तो इसका उत्तर होगा, संदीपनी आश्रम में ही कृष्ण सुदामा ने शिक्षा प्राप्त की थी, इसलिए यह प्रसिद्ध है। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर खा, नर्मदा का उद्गम स्थल कहाँ है? यानी नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? तो इसका होगा अमरकंटक नर्मदा का उद्गम स्थल है। तो अमरकंटक से नर्मदा नदी निकलती है। और गा है, कुमारिल भट्ट की प्रसिद्ध क्या कारण था? तो इसका उत्तर होगा कुमारिल भट्ट मीमांसा दर्शन के प्रकांड विद्वान थे। और अगला है, शंकराचार्य का मंडन मिश्र में शास्त्रार्थ कहाँ हुआ था? तो इसका उत्तर है शंकराचार्य का मंडन मिश्र से सशास्त्र माहिष्मती में हुआ था। तो इनका माहिष्मती में हुआ था सशास्त्र मंडन मिश्र। अगला है, कपालिकों का मुख्य केंद्र कहाँ था? तो कपालिकों का मुख्य केंद्र उज्जैनी था।
और अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन से पाँच वाक्यों में दीजिए। वैसे पहला है, शंकराचार्य ने किन चार पीठों की स्थापना की? तो इसका उत्तर होगा, शंकराचार्य एक महान संगठनकर्ता थे। उन्होंने उत्तर में बद्रीनाथ धाम और दक्षिण में रामेश्वरम, पूर्व में जगन्नाथपुरी और पश्चिम में द्वारिका पीठ की स्थापना की। इस तरह उन्होंने भारत के एक सूत्र में बांधा। अगला प्रश्न है, शंकर बाल्यकाल में ही विलक्षण प्रतिभा के धनी थे। इस संबंध में शंकर की तीन विशेषताएँ लिखिए। तो इसका उत्तर होगा, उत्तर है, शंकर एक वर्ष की उम्र में ही बोलने लगे थे। तीव्र स्मरण शक्ति के कारण तीन वर्ष की उम्र में वे सुनी हुई बात को अक्षरशः दोहरा देते थे। पाँच वर्ष की उम्र में वे गुरुकुल गए और सात वर्ष में ही उन्होंने शास्त्रों का प्रवीणता रूप प्राप्त कर ली। जो शंकराचार्य थे वो एक वर्ष की उम्र में बोलने लगे थे और तीन वर्ष की उम्र में जो बोलते थे उसे दोहराने लगे थे और पाँच वर्ष की उम्र में मतलब इस गुरुकुल या स्कूल चले गए और सात वर्ष की उम्र में उन्होंने शास्त्रों शास्त्रों का ज्ञान प्राप्त कर लिया। और अगला है का नर्मदाष्टक की रचना शंकराचार्य ने कब की, इस घटना का उल्लेख करें। तो इसका उत्तर होगा, ओमकारेश्वर वास के दौरान नर्मदा में भीषण बाढ़ आई, अनेक गाँव बह गए। लोगों के कष्टों को देखकर शंकराचार्य ने नर्मदाष्टक की रचना की और अपनी योगिक शक्तियों से नर्मदा के जल को कमंडल में भर लिया। और अगला प्रश्न है, गुरु गोविंदपाद ने प्रसन्न होकर शंकर को क्या आदेश दिया? तो इसका उत्तर होगा, गुरु गोविंदपाद ने प्रसन्न होकर शंकर को भारत भ्रमण करने और लोग को सही दिशा देने का आदेश दिया। उन्होंने शंकर को वैदिक धर्म में पुनरुत्थान के लिए प्रयत्न करने की आज्ञा दी। शास्त्रों में पारंगत शंकर में उन्होंने काशी जाकर सशस्त्र करने के लिए कहा। तो शंकराचार्य के जो गुरु थे, गुरु गोविंद पाद, उन्होंने खुश होकर शंकराचार्य से कहा, तुम भारत भ्रमण करने जाओ और लोगों को सही दिशा दिखान दिखाओ।
और उन्होंने शंकराचार्य से काशी जाकर शास्त्रार्थ करने के लिए कहा। और अगला है, शंकर ने माता से संन्यास की आज्ञा किस प्रकार प्राप्त की? तो इसका उत्तर होगा, एक दिन शंकर माता के साथ नदी पर स्नान के लिए गए। वहाँ एक मगरमच्छ ने उनके पैर पकड़ लिए। माता मरियम्बा यह देखकर विचलित हो गईं। संस्कारवश अकस्मात ही शंकर ने उन्हें संन्यास की अनुमति मांगी। उन्होंने यह कहा कि शायद इसी से उनका जीवन बच गया। पुत्र की रक्षा के लिए माता ने अनचाहे ही अनुमति दे दी। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित शब्दों के शुद्ध उच्चारण कीजिए। तो प्रस्थानांतर, त्राही त्राही, प्रकांड, ओमकारेश्वर, केंद्र, दृश्य। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित शब्दों की शुद्ध वर्तनी लिखिए। तो शिरोधार्य, पुनः जागरण, भारतीय और आंचल। अगला है प्रश्न नंबर छः, उदाहरण के अनुसार निम्नलिखित शब्दों की संधि लिखिए। तो जैसे तो शंकर प्लस आचार्य तो इसका होगा शंकराचार्य, देह प्लस अंत तो देहांत, और इसका होगा शास्त्र प्लस अर्थ तो इसका होगा शास्त्रार्थ, और सर्व प्लस अधिक तो इसका होगा सर्वाधिक, और दिग प्लस विजय तो दिग्विजय, और पुनः प्लस जागरण तो पुनः जागरण, और महा प्लस ईश्वर तो इसका होगा महेश्वर। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, उदाहरण के अनुसार त्वा प्रत्यय लगाकर शब्द बनाइए। यानी शब्द के पीछे त्वा प्रत्यय लगाना है। शिष्य तो इसमें त्वा लगा का पीछे तो शिष्यात्व, गुरु प्लस त्व तो गुरुत्व, देव प्लस त्व तो देवत्व, मनुष्य प्लस त्व तो मनुष्य, और पुरुष प्लस त्व तो पुरुषत्व, और नारी प्लस त्व तो नारित्व। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, निम्नलिखित गद्यांशों को पढ़िए तथा संयुक्त क्रियाओं को छांटकर लिखिए। जैसे अपनी माता से आज्ञा लेकर बालक शंकराचार्य ने घर छोड़ दिया, तो इसमें संयुक्त क्रिया होगी छोड़ दिया, और वह गुरु की तलाश में निकल पड़े।
वह भारत, उत्तर भारत की ओर चल पड़े। यात्रा में उन्होंने अनेक आश्रम मिले। वातापी आश्रम से निकलकर उन्होंने गोदावरी पार की और दंडकार में प्रवेश किया। तो इसमें संयुक्त क्रियाएं जो थी वो थी छोड़ दिया, निकल पड़े और चल पड़े, पार की और प्रवेश किया। तो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो और अगर आप लोग नए हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।